मैं अपने चैनल पर आप दोस्तों का बहुत स्वागत करता हूं। आप में से और भी लोग हैं, मैं इससे बहुत खुश हूं, लेकिन ASIA CUP ख़त्म होने वाले हैं, इससे बात से मैं थोड़ा सा दुखी हूं क्योंकि बैट्स कम लगेंगे। जल्दी करें और मेरे चैनल पर जाके फ्री Predictions देखें। आज हमारे पास दो बेहतरीन मैच हैं, भारत बनाम श्रीलंका और ऑस्ट्रेलिया बनाम दक्षिण अफ्रीका। आइए प्रत्येक मैच के बारे में थोड़ी बात करें और जीत की prediction करने का प्रयास करें। हमारा पहला मैच सुपर फोर भारत बनाम श्रीलंका है। टीम इंडिया अब तक बदकिस्मत रही है और उसने बारिश के कारण टूर्नामेंट में केवल एक ही पूरा मैच खेला है। पाकिस्तान के खिलाफ अपने पहले मैच में शीर्ष क्रम में संघर्ष किया, लेकिन ईशान किशन और हार्दिक पांड्या जैसे खिलाड़ी अच्छी फॉर्म में दिखे। इस बीच नेपाल और पाकिस्तान के खिलाफ रोहित शर्मा और शुभमन गिल ने लगातार दो अर्धशतक के साथ अपनी फॉर्म वापस पा ली। पूरा मैच नहीं खेल पाने के बावजूद टीम इंडिया इस मैच में अच्छी फॉर्म में नजर आ रही है। Sri Lanka are in the form of their life. वह पिछले तेरह एक दिवसीय मैचों में अजेय हैं और उनमें बड़े खेल में लड़ने की क्षमता पाई गई है। सदीरा समरविक्रमा ने अपने आखिरी मैच में शानदार प्रदर्शन किया था और टीम प्रबंधन उम्मीद कर रहा होगा कि वह मंगलवार को भारत के खिलाफ भी वही फॉर्म जारी रखें। गेंदबाजी के मोर्चे पर मथीशा पथिराना तीन विकेट लेकर स्टार रहे और वह भारत के खिलाफ भी गेम चेंजर हो सकते हैं। ASIA CUP में कुशल मेंडिस और पथुम निसांका भी बल्लेबाजी में मजबूत रहे। कुल मिलाकर लंकावासी एक टीम ऐसी के रूप में दिख सकते हैं जिसका मतलब व्यवसाय है और जो भारत को पछाड़ने की कोशिश करेगी। जैसा कि वादा किया गया था, मैं उपरोक्त सभी को संक्षेप में प्रस्तुत करता हूं। मैं आपको इस मैच के लिए अपनी फ्री prediction देता हूं। वनडे cricket में टीम इंडिया आमतौर पर बहुत अच्छी रही है। दूसरी ओर श्रीलंका में पिछले कुछ वर्षों में उतार चढ़ाव आए हैं। जब हम देखते हैं कि उन्होंने कितनी बार एक दूसरे के खिलाफ खेला है तो भारत ने 165 मैचों में से 96 जीते हैं, जबकि श्रीलंका ने 57 जीते हैं। हालांकि लंका बहुत अच्छे फॉर्म में है और टीम इंडिया के मैच बारिश के कारण पूरे नहीं हो सके हैं और यही बात इस मैच पर फर्क डाल सकती है। हालांकि यह एक कड़ा मामला होगा, लेकिन हमें लगता है कि अंत में श्रीलंका ही जीतेगा।
दोस्तों, मैच के बीच ब्रेक के दौरान मेरे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करना ना भूलें। धन्यवाद। मेरे टेलीग्राम पे जाइए, उधर आपको बहुत सारी फ्री Predictions मिल सकती हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। जल्दी जल्दी, हम ज़्यादा इंतज़ार नहीं करते। आज का अगला मैच तीसरा वनडे है, दक्षिण अफ्रीका बनाम ऑस्ट्रेलिया। कप्तान टेम्बा बावुमा के असाधारण नेतृत्व में दक्षिण अफ्रीका क्रिकेट टीम ने अपने कौशल और प्रतिभा के शानदार प्रदर्शन के साथ अपने अभियान की शुरुआत की, जबकि उन्हें रन बनाने में कठिनाइयों का सामना करना पड़ा। सलामी बल्लेबाज एडन मार्करम और हेनरिक क्लासेन ने इन चुनौतियों पर काबू पाने और एक अनफॉरगेटेबल छाप छोड़ने में उल्लेखनीय दृढ़ संकल्प दिखाया। गेंदबाजी विभाग में मार्को जानसेन, रबाडा और शमशी की अधक तिकड़ी ने उत्कृष्ट प्रदर्शन से अपने विरोधियों को लगातार आश्चर्यचकित किया है। उनकी अटूट भावना और क्षेत्र कौशल ने दर्शकों को पूरी तरह से आश्चर्यचकित और हिला डाला है। वार्नर और लाबुशेन ने अपने बेहतरीन प्रदर्शन से क्रिकेट जगत में आग लगा दी है। उन्होंने उत्साह जगाया है और अपनी टीमों को शानदार जीत दिलाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। इसके अलावा विश्वसनीय spinner Adam Zampa, Nathan Ellis के साथ जो महत्वपूर्ण विकेट लेने की अपनी क्षमता के लिए जाने जाते हैं, ऑस्ट्रेलिया के गेम प्ले में प्रतिभा का स्पर्श लेकर आए हैं। जंपा ने सबसे कठिन परिस्थितियों में भी लगातार महत्वपूर्ण विकेट लेकर ऑस्ट्रेलिया के लिए अपना अत्यधिक मूल्य दिखाया है, जिसके कारण एक दिवसीय मैचों में शानदार जीत मिली है। ऑस्ट्रेलिया अटूट दृढ़ संकल्प के साथ मैदान में उतर रहा है और पांच मैचों की एक दिवसीय श्रृंखला जीतने के लिए तैयार है। वो अपनी क्षमताओं में आत्मविश्वास और अटूट विश्वास रखते हैं और खुद को प्रमुख शक्ति के रूप में स्थापित करते हैं। वार्नर, हेड और लैबुशगने की प्रतिभाशाली बल्लेबाजी लाइनअप के साथ ऑस्ट्रेलिया दक्षिण अफ्रीका गेंदबाजों को लिए एक मजबूत चुनौती पेश करता है। इन गेंदबाजों को इस विजयी तिकड़ी का डटकर सामना करने के लिए तैयार रहना चाहिए, यह जानते हुए कि आगे एक कठिन परीक्षा आने वाली है। जैसे ही वह शक्तिशाली ऑस्ट्रेलियाई टीम के खिलाफ अपनी पूरी क्षमता दिखाने के लिए तैयार हो रहे हैं। ये टाइटंस का टकराव है जो रोमांचक कार्रवाई और क्रिकेट प्रतिभा के प्रदर्शन का वादा करता है।